हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, नए ब्लॉग में फिर से। तो मेरा नाम मोहम्मद सरताज है और मैं Qatar में हूँ पिछले तीन सालों से। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच बातें ऐसी जो आपको follow करनी चाहिए Qatar आने से पहले ज़रूर, बिल ज़रूर, क्योंकि देखो यहाँ पर आने के बाद इंसान को बहुत ज़्यादा दिक्कत, परेशानी, ये वो सब सारी चीज़ें होती हैं। और मेरे पास बहुत सारे मैसेज आते हैं भाई Instagram पे, जो भी आदमी यहाँ नया आता है या फिर भाई काम दिला दो या जॉब रखवा दो, ये वो सब इस तरीके से। तो ये पांच बातें जो हैं मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो देखें आप। और आप Qatar आने वाले हैं या Qatar आ रहे हैं या Qatar आने का प्लान कर रहे हैं तो ये चीज़ ज़रूर जान लें भाई, ठीक है, ताकि आपको यहाँ पे आने के बाद दिक्कत नहीं हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Qatar कैसे आएँ। देखिए Qatar आने के लिए वैसे तो यहाँ का ऑन अराइवल जो है वो फ्री है, डिस्कवर Qatar से होटल बुक करके और इंश्योरेंस फिल करके। लेकिन अगर हमें Qatar आना है काम के लिए, वर्किंग के लिए, तो हम कौन सा रास्ता चुनें? तो देखिए आप सबसे पहले अगर आपको Qatar आना है या आपको Qatar में काम करना है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। देखिए एक तो होता है डोमेस्टिक वर्कर वीज़ा, घरेलू वर्कर में बहुत सारे काम होते हैं, ठीक है, ड्राइवर भी होता है और बावर्ची भी होता है और उसके साथ टी बॉय या फिर घर का मेंटेनेंस करने वाला, बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें, ठीक है। वो डोमेस्टिक वर्कर हो गया यानी शख्सिया वीज़ा, ठीक है, वो होता है। दूसरा होता है कंपनी का वीज़ा, ठीक है, अगर कोई कंपनी है वो वीज़ा आपको दे रही है Qatar से कि आप Qatar में आएँ और आने के बाद हम आपको यहाँ पर मतलब हायर कर रही है, वो सप्लायर कंपनी है, एक होता है वो। एक होता है डायरेक्ट कंपनी के अंदर किसी का इंटरव्यू होने के बाद उसकी ज्वाइनिंग होती है। तो ये बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। लेकिन आजकल एक तरीका चल रहा है, मैं इस टॉपिक पर आता हूँ। वो तरीका जो चल रहा है बोले फ्रीलांस वीज़ा या फिर ये वो सब आज़ाद वीज़ा करके जो चल रही है चीज़। देखिए आजकल क्या चल रहा है, कोई भी इंसान Qatar के अंदर कंपनी ओपन करता है किसी की मतलब स्पॉन्सरशिप लेके और कंपनी ओपन करने के बाद यहाँ से वीज़ा निकालता है और वो वीज़ा इंडिया में भेजता है भाई दो दो लाख में, तीन तीन लाख में। उसके बाद आप फ्रेशर हो, आपको कुछ नहीं पता, आपको बस जाना है, ठीक है, आप वीज़ा लेते हैं, उसके बाद यहाँ आ जाते हैं। यहाँ आने के बाद आपका काम का इंतजाम नहीं, रूम का इंतजाम नहीं, कुछ नहीं। यहाँ आने के बाद आपको दिक्कत होती है, परेशानी होती है। तो आप अगर किसी से वीज़ा लें भाई, किसी भी टाइप का वीज़ा लें, तो सबसे पहले आप अपने भाई काम के लिए बातचीत करें कि मैं वहाँ जाने के बाद क्या काम करूँगा, कहाँ पर रहूँगा, क्या मेरी सैलरी होगी, ये सब सारी चीज़ें करें, ठीक है भाई। भाई ये फ्रीलांस वीज़ा जो है इसमें आने से पहले आप प्लीज़ ये काम जरूर कर लें, अपने काम का इंतजाम, रूम और सब सारी चीज़ें, कौन आपको बुला रहा है, कौन हायर करेगा, कौन काम दिलवाएगा, कौन यहाँ जिम्मेदारी लेगा, ठीक है भाई, ये ज़रूर कर लें प्लीज़। अब करते हैं दूसरी बात। देखिए दूसरी बात यह है कि आपको एक झांसा और दिया जा रहा है इंडिया के अंदर कि मेरे पास बहुत सारे लड़कों ने बताया इस बात को कि भाई हमको बताया कि Qatar जाने के बाद आप यूरोप जा सकते हैं, कनाडा जा सकते हैं, पोलैंड जा सकते हैं, तो ये झांसा भी दिया जा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आने के बाद आप अगर भाई आपके पास एजुकेशन अच्छी है, आपको भाई इस बारे में मालूमात है, यानी आपके पास इंफॉर्मेशन है कि भाई किस टाइप से जाया जाता है, या क्या तरीके होते हैं, यानी किस तरीके से जो एजेंसियां होती हैं काम करती हैं, तो भाई तभी आप अपना पैसा किसी को दें, ठीक है। और तभी आप ये रास्ता अपनाएं यूरोप, कनाडा वगैरह जाने का, ठीक है। सबसे मेन चीज़ तो देखो इसके अंदर यह है कि आप भाई एजुकेटेड हो अच्छे तरीके से, तो आप देखो अगर आपके पास भाई इन्फॉर्मेशन है और आपको मालूम है, आपको कोई रिश्तेदार या भाई पहले से उस जगह मौजूद है, तो वो आपको पूरा प्रोसेस बताएगा किस टाइप से जाते हैं किस टाइप से नहीं। तो आप अपना पैसा भाई इस टाइप से इसमें नहीं लगाएं, ठीक है। तीसरी बात है भाई लाइसेंस की। आपको इंडिया में कोई आदमी वीज़ा देता है, आपसे बोलता है कि Qatar जाओ, वहाँ जाने के बाद आपका लाइसेंस बन जाएगा, वहाँ जाके ड्राइविंग करो, ट्रक चलाओ, ट्राला चलाओ, ये सब सारी चीज़ें। तो देखिए आप जब Qatar में आ जाएंगे, ठीक है, 2 लाख रुपए खर्चा करके, उसके बाद आपका रूम, खाना पीना ये प्लस में रहा, आपकी कतरी आईडी बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपसे कहेंगे कि लाइसेंस के लिए अप्लाई करो। तो भाई यहाँ पर जो लाइट लाइसेंस होता है ड्राइविंग का, ठीक है, उसमें भाई 5000 रियाल लग जाते हैं लाइट लाइसेंस में, लाइट लाइसेंस बनवाने में, ठीक है। जो यहाँ ऑटोमेटिक गाड़ी का या मैनुअल गाड़ी का लाइसेंस होता है, लाइट लाइसेंस में 5000 रियाल लग जाते हैं पूरे। और एक बात और, आपको ये नहीं कि एक महीने में लाइसेंस बन जाएगा या 2 महीने में लाइसेंस बन जाएगा, आपको भाई इसमें साल भर भी लग सकता है पूरा डीएल बनवाने के लिए, क्योंकि पहले से इतनी एप्लीकेशनें हैं, इतने फॉर्म हैं, उसके अंदर डेट मिलती है सबको भाई, एक एक ट्राई की डेट मिलती है, 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, 3 महीने बाद। तो भाई आपके पास अगर किसी गल्फ कंट्री का लाइसेंस है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी है। और अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, आप फ्रेशर हो, तो भाई आप प्लीज़ इस झांसे में ना आए कि तू Qatar चला जा, Qatar जाने के बाद अपना लाइसेंस बनवाना, लाइसेंस बनवाने के बाद तू वहाँ ड्राइविंग कर। रिटर्न आदमी है तो उसको मालूम है भाई पूरा प्रोसेस क्या है, कैसे नहीं है, कैसे लाइसेंस बनेगा। फ्रेशर के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है, उसको 5000 रियाल 6000 रियाल तक लग सकते हैं लाइसेंस बनने में। आप पहले 2 लाख रुपए इंडिया में दोगे, उसके बाद ये फिर 5000 रियाल, मतलब 1,10,000 रुपये लगभग, ठीक है। तो इसी तरीके से भाई आपका बहुत ज़्यादा पैसा इसमें इन्वेस्ट हो जाएगा। नंबर 4, अगर आप Qatar के अंदर आते हो यही फ्रीलांस वीज़ा लेके या फिर किसी भी पर्पज़ से आते हो, तो देखिए आपको यहाँ पर जॉब 2 दिन में, 4 दिन में, 6 दिन में नहीं मिल पाएगी। मैंने इससे पिछला पहले एक वीडियो बनाया था एक अपने दोस्त का, वो काफ़ी एजुकेटेड है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद भी उसको 1 महीना 15 दिन लग गया जॉब ज्वाइनिंग करने में, ठीक है। अभी वो जॉब कर रहा है, तो आपको 1 से 1.5 महीना तक लग सकता है यहाँ पर, क्योंकि आने के बाद आपको देखिए आप किसी भी कंपनी में या किसी भी ऑफिस में आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, जो लोकल हायरिंग कंपनियाँ होती हैं, तो वहाँ पर आपको देखिए आपका एक्सपीरियंस देखा जाएगा और आपको किस लाइन में मतलब आपके लिए बेटर रहेगा, तो उनके पास वो ऑप्शंस होएगा, तभी आपको वो ज्वाइन करेंगे, हायर करेंगे, ठीक है। आप ये मत सोचना कि मैं Qatar जाऊं, जाने के बाद 2 दिन में ही मुझको जॉब मिल जाए, ठीक है। तो भाई आप अपने साथ में इतना पैसा कैरी करके आएँ कि आप 2 महीने या 3 महीने या 1 महीना यहाँ पर Qatar में आराम से सर्वाइव कर लें, ठीक है। आपका रूम का रेंट हो उसमें और प्लस फूड हो, प्लस आपकी लोकल ट्रांसपोर्ट हो। रूम में जाएगा आपका 300 या 250 रियाल, फूड में भी आपका इतना ही जाएगा, 200 या 350 रियाल। और जो यहाँ के लोकल ट्रांसपोर्ट है, अगर आप ओवर टैक्सी इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे तो एक्सपेंसिव है। अगर आप मेट्रो कार्ड बनवा लेंगे और कारवा बस यूज़ करेंगे तो आपके लिए थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको खुद यहाँ आने के बाद पता लग जाएंगी कैसे मेट्रो में ट्रेवल करना है और कैसे कारवा में करना है, ठीक है, जब आप यहाँ पर आ जाओगे। नंबर 5, देखिए भाई, Qatar की गवर्नमेंट Qatar को बिजनेस हब, स्पोर्ट्स हब और टूरिज्म हब बनाना चाहती है, ठीक है, जिसके लिए यहाँ पर पिछले 10 सालों से काम चल रहा था बहुत हाई लेवल पे, ऊंचे लेवल पे, ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप से पहले वो सब कंस्ट्रक्शन हो चुका है फिनिश, ठीक है। तो अब यहाँ पर जॉब के चांस हैं ज़्यादा, यानी जो लिविंग जॉब होती है या फिर जैसे टूरिज्म हब होता है कोई या स्पोर्ट्स हब होता है तो उसमें जॉब ज़्यादा निकलती है, ठीक है। उसमें आउटसाइड वर्किंग का जो सिस्टम रहता है वो बहुत कम रहता है। जैसे कि आपको झांसा दिया जा रहा है कि आप Qatar जाओ, जाने के बाद जेसीबी का लाइसेंस बनवा लो या फिर ट्रक का लाइसेंस बनवा लो, पानी का टैंकर चलाना, ये करना वो करना, तो ये सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा कम हो गई हैं। टूरिज़्म हब होने वाला है ये, या हो गया है भाई, तो इसलिए यहाँ पर इस चीज़ को ज़्यादा देखा जा रहा है, ठीक है। तो भाई आप Qatar आने से पहले इन चीज़ों का ख्याल रखें, ठीक है। अगर आप Qatar आ रहे हो तो आपको बैक सपोर्ट होना ज़रूरी है यहाँ पर, आपका कोई भाई, दोस्त, रिश्तेदार या कोई भी हो भाई, ठीक है। बहुत सारे लड़के मुझको मैसेज करते हैं, बोले आप ही हमारे भाई हो <laughs> यार। तो भाई जितना मेरे से हो सकता है आपको इन्फॉर्मेशन देना, बताना या सपोर्ट करना, उतना मैं अल्हम्दुलिल्लाह करता हूँ, ठीक है। बाकी भाई मैं भी यहाँ पर एक वर्कर हूँ, <laughs> मैं भी परदेसी हूँ, तो भाई इन चीज़ों का आप ख्याल रखें प्लीज़, ठीक है। बाकी अगर कोई बात हो तो भाई Instagram पे बात कर लेना, मैं इंशाल्लाह आपको बता दूंगा, और मैं अक्सर बताते रहता हूँ भाई। और जिस टाइप के मेरे पास भाई सवाल आते हैं, लोग पूछते हैं, मैं उसी टाइप का वीडियो बनाता हूँ। ये वीडियो पिछले 8-10 दिन से मेरे पास पड़ा है पेंडिंग में, मतलब बनाने के लिए, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा बातें आ रही थी, मतलब क्वेश्चन आ रहे थे इस टाइप के, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो हमारे चैनल को Subscribe कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, और कोई आपका दोस्त Qatar आने का प्लान कर रहा है तो उसको शेयर कर दो, भेज दो, और Instagram पे भी हमको follow कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें।